Hello everyone, once again आपका स्वागत है U-Born Academy में जैसा कि हम पहले बता चुगे हैं कि मैं इस चैनल में कक्षा 6 से कक्षा 10 तक की साइन्स को पूरी तरह डिगूट करेंगे Class 10 थे के अंदरगत साइन्स का फूर्ट सेप्टर चलना है जिसका नाम है Carbon and its Compound Carbon और उसके योगिक आज के इस वीडियो में हम Carbon की Chemical Properties के अंदरगत Combustion वाली reaction को डिसकस करेंगे Combustion को हिंदी में दहन बोला जाता है जिसने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पूरी वीडियो मिलते रहें चले शुरू करते हैं Carbon and its Compound Part 10 Combustion जिसको हिंदी में क्या बोला जाता है दहन जलना Carbon in all its allotropic forms burns in oxygen to give carbon dioxide along with the release of heat and light Carbon अपने सभी अपरूपों में Carbon के थी allotrops ते आपको याद आ रहोगा क्या बोला ताम ने एक Diamond, Graphite और Buckminster या Florence जिसको बोलता है अगर हम बर्न करते है बर्न किसकी परजेंस में होगा oxygen की परजेंस में तो O2 की परजेंस में बर्न होने के बाद क्या प्रोड़क्ट बनाएगा Carbon dioxide और क्या होगा उसमा रिलीज की जाएगी और light रिलीज की जाएगी Most carbon compounds also release a large amount of heat and light on burning बर्न के बहुत सारे जो योगिक है उनको भी अगर हम बर्न करते हैं जलाते हैं तो उनमें भी क्या होती है energy release की जाती है और light produce की जाती है या light release होती है burning पर यादर आपको oxidation reaction पढ़ी थी हमने होपर oxidation reaction और reduction reaction ठीक है दोनों को combined form बोल देते हैं तो क्या बोलते हैं तो उसको redox reaction तो oxygen अभी की रिया अपचेन अभी की रिया ठीक है तो इस दंग से आपने first chapter के अंदर different types की reaction को देखा था तो अभी हम यहाँ पर carbon की कुछ reaction देख रहे हैं तो carbon अगर हम oxygen के शाँ reaction कराएं तो C plus O2 इस quality के अपने का CO2 plus heat और light क्या होगी यहाँ पर release की जाएगी carbon dioxide निकलेगी बाहर और उस्मा क्या होगी यहाँ बाहर निकलेगी methane है methane को Mars gas के नाम से बोलते हैं तो methane plus O2 इस quality के अपने का CO2 plus H2 और यहाँ पर क्या होगी heat और light यहाँ पर भी क्या होगी produce की जाएगी equation balance नहीं है आप balance कर सकते हैं अगले हमान पास reaction है CH3, CH2, OH इसको अपने आप में क्या बोला जाता है alcohol, alcohol में भी क्या होगा है alcohol है ethanol ethanol plus O2 इसे reaction करने के बाद क्या product बनाएंगे carbon dioxide और water CO2 plus H2 और इसमें क्या होगी heat और light फिर क्या होगी इसमें release की जाएगी balance the latter two reactions like you learned in the chapter first ठीक है जो equation 2 और 3 है इनको आप balance कर सकते हैं ठीक है balancing equation हम फ़र्स में पर सकते हैं मिथेन वाली में कर देता हूँ CH4 plus O2 is called to CO2 plus H2 तो इसमें कितना होगा चार तो यहां पर हम अगर 2H2 करते हैं यहां पर 2H2 करते हैं तो हमारे पास यहां पर 2O2 करना पड़ेगा ठीक है 2O2 करने तो हमारे पास क्या होगी equation balance हो जाएगा तो CH4 plus 2O2 is called to CO2 plus 2H2 तो यह क्या होगा अपने आमें balance equation वैसे आप नीचे वाले भी को भी balance कर सकते हैं activity 4.3 caution this activity needs the teacher assistance तीक है यह जो एक्रिया कलाब है यह आपको किसी की परिएक्शन जैसे teacher होगा तो teacher की परिएक्शन में यह reaction complete होनी है ठीक है teacher का होना होगा जोड़ी है क्योंकि हो सकता कोई accidental case ना हो करके तब जाके आप को ही वहाँ पर teacher की निग्दानमी करनी है take some carbon compounds methylene camphor alcohol ठीक है आपको क्या लेने का स्कार्वन की compound ने नैथलीन ले सकते हैं camphor ले सकते हैं और alcohol को ले सकते हैं one by one on a spatula and burn them ठीक है एक करके आप इनको spatula में कौन-कौन से पहले क्या ले आपने नैथलीन ले लिया फिर camphor ले लिया फिर alcohol ले तो अलगले इनका क्या करना है burning nature देखना होगा ठीक है किसमे करना है spatula में क्या करना है burn करना है observe the nature of the flame and not note whether smoke is produced उसके बाद के करना आपको इसको आपने स्पेस्वेम लेने के बाद इसको आपको जलाना है जलाने के बाद इसको observe करना है कि ये धुएदार ज्वाला के साथ जलता है या निजलता है ठीक है इसमें smoke produce होता है या नहीं होता है ये आपको observe करना है smoke produce का आर्थ क्या है आपने कभी कोलतार को जलाते हुए देखा होगा ठीक है तो उसमें क्या होता है smoke produce किया जाता है तो उसमें धुहा भी निकलता है और वह कमपॉंड जलता भी है तो वैसे ही जल लानी जल लाई यह आपको चेक करना है प्लेट आपको इन कमपॉंड को जलाते से में इसके उपर एक यह प्लेट रख देनी है और इन में से किसी भी योगी के कान क्या तस्त्री में कोई निक्षेपन हुआ ठीक है कोई उसमें डिपोजिशन हुआ यह नहीं हुआ यह आपको चेक करना है एक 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 तीन 4.4 इस पर आप देखाँगे कि जो क्या हुआ जो नैक्षिलीं कैमफर है ठीक है तो कैमफर की केस पर क्या होगा यह ने क्रिक कैस पर यह नेन पर कैमफर क्या होता है आपने आम में सभ्लीमेशन के थूब प्रोड्डक्ट बनते हैं आपको याद रहा कुग सब्सक्राइब क्या होता है सब्सक्राइब होते हैं तो उसके यहाँ पर डिपोजिशन पॉस्वल होगा जबकि एल्कॉल में ऐसा नहीं होगा एक्टिविटी 4.4 लाइट अब बंसन बर्नर एंड अड़्जस्ट द एयर होल एड़ बेस तो गेट डिफेंट टाइप सफ फ्ल सब्सक्राइब करने के लिए उसके अधार पर जो क्या था पॉइंट था ठीक है उसको करना आपको होल को करना आपको एड़्जस्ट करना है वेंड ड्यू गेट आ येलू सूटी फ्लेंग कब आप वहाँ पर पीली या सूटी धुएदार वाली ज्वाला को देखते हैं व तो वह ब्लू के साथ जलेगा अगर ऑक्षिन वहाँ पर प्राप्त मातर में सप्ला नहीं हो पाएगी तो वहाँ पर ऑक्षिन ब्लू के साथ पॉस्टी नहीं बनेगा तो वहाँ पर येलो और शूटी फ्लेंग प्रोडूस होगी यह जो संत्रप्त हाइडोकार्बन होते हैं ठीक है संत्रप्त यौगिक होंगे वह एक पीली या धोटी देते हैं मतलब ब्लू फ्लेंग के साथ क्या होते हैं वो बर्न होते हैं जबकि जो अन्साट्रप्त होंगे जो क्या होंगे असंत्रप्त यौगिक होंगे वह एक पीली या धोएदार ज्वाला के साथ क्या होंगे बर्न होंगे ठीक उसमें क्या स्मोक प्रोडूस होगा पिखेंगे यहां पर देखंगे जो एक धुलिए थी तो यहां पर यहां पर एक शूटी फ्लेम ठीके क्या होगा तो यहां पर एक शूटी फ्लेम हो जाएगा अगर हम आक्षिन को प्रयात्र मात्रमा नहीं दे ठीक है लिमिटेड मात्रमा अगर आक्षिन को सप्ला करते हैं तो उस इस्तीद में भी जो संट और के साथ जर्णने लग जाते है तो होगा तो उस इस्तिती में जो saturated hydrocarbon से वो भी shooty flame के साथ burn हो सकते है the gas kerosene the gas kerosene stove used at home has inlets for air so that a sufficient oxygen rich mixture is burnt to give a clean blue flame ठीक आपने देखा होगा घरो में जो gas है या फिर जो kerosene के stove होते है उन में नीचे की तरफ के आज होते हैं एक hole लखा रहता है जिसे क्या हो कि वहाँ पर oxygen प्रयापतर मातर में जा सके oxygen sufficient मातर में पहुंचेगी तो वो जो law होगी वो किसके साथ एक shooty flame के साथ क्या होगी burn होगी, no sorry, एक clean flame के साथ क्या होगी burn होगी, मतलब उसका combustion आसानी से पूर्ण हो सकता है अगर वहाँ पर oxygen प्रयापतर में नहीं जा पाएगी तो इसका मतलब क्या होगा वहाँ पर जो धूवदार ज्वाला होगी वो produce होगी अगरों में उपयोंग में लाए जाने वाली जो बरतन है तो इसका अर्थ होगा कि वाई जो एर होगी उन चिद्र से अवरुद हो जाती है और इधन का व्यर्थ ही व्यर्थ व्यर्थ हो रहा होगा तो वहाँ पर क्या होगा जो होल्स होगे उन में क्या होगी जो कारण होगा ठीक है जो एर होगी बाहन जा पाएगी तो वहाँ पर क्या होगा वहाँ पर जो फ्यूल होगा वो फ्यूल का क्या होगा बरबादी होगी फ्यूल सच अज कोल एंड पेट्रोलियूम have some amount of nitrogen and sulfur in them तो उसमें कुछ मात्रा में क्या होती है nitrogen और sulfur होती है ठीक क्या कहरा है हम आपर nitrogen और sulfur की compound क्या होगी उसके साथ mix होगी their combustion result in the formation of oxides of sulfur and nitrogen which are major pollutant in the environment अब देखो हाँ पर क्या कहा हम ने जो petroleum की जो product है तो हाँ पर क्या sulfur है तो sulfur oxygen सी reaction करने के बाद क्या बना देता है sulfur dioxide बना देता है तो ये air pollutant है nitrogen oxygen के साथ reaction करने के बाद क्या बना देगा nitrogen dioxide बना देगा तो ये भी क्या होए air pollutant होगा तो ये atmosphere की बना देखन करते है और acid rain के लिए भी क्या होते है responsible होते है formation of coal and petroleum ठीक है क्या है हमारे पास जो petroleum है और जो coal है उसका निर्मानक ऐसे होता है तो उसको हम यहाँ पर देख रहे है coal and petroleum have been formed from biomass which has been subjected to various biological and geological process ठीक है आपने रिखा होगा कि जो भी क्या होते है coal और petroleum के जो product होते है उनका निर्मान ठीक है biomass से होता है ठीक है biomass जिसको जैव मात्रा से बोलता हम तो biomass से उनका production होगा ठीक है जो बिभिन क्या होगी biological and geological ठीक है जैवी की और भूवेगान के परक्रियाओं पर निर्वर्ण करते हैं dependence होते है coal is the remains of trees, ferns and other plants that lived millions of years ago जो coal है कोला होगा लाखों और से पुराने जैसे trees हो गया trees, bricks हो गया ferns हो गया और जो अन्य पेड़ पहुते हैं ठीक है उनके आउसेशों से क्या होते है प्राप्त होते है यह living things थी अब जिसे पेड़ हो गया fern है या आदर कोई प्लांट है तो यह living things है तो living things से हजारों शाल नीचे दबने के बाद क्या होता है petroleum का निर्मान होता है coal का निर्मान होता है इनका जो निर्मान होता है समोतों भूकम या ज्वालम की फटने के कारण यह धर्ती में जो चटान है उनके परतुगे भी नीचे क्या हो जाते है दब जाते है जो प्रत्वी है या धर्ती है उसके द्वारे क्या होगा इनको धीरे-धीरे वहांपर अनेक जो उनकी लेश होंगे उनके दब जाएंगे और धीरे-धीरे क्या होंगे यह कोईले के निर्मान का कैरे करती है प्रितिवी की अलग लग जो पड़ते होती उनके द्वारे इनको प्रेस किया जाता है ठीक और धीरे-धी क्या होगा इनको दिके हनों के बाद किसमें बदल जाएंगे कोई लिए बदल जाएंगे और गैसु का लाखू बार्च पुराने छोटे समुद्री जो पौधे होंगे या जीव होंगे उनके आउसेसु से बनते हैं ठीक तेल और जो क्या कहना हम जो पेट्रोल है ठीक टेल और पेट्रोल की प्रोड़क्ट है वो भी क्या होंगे लाखू मिलियन सब टाइनी प्लांस ठीक है क्या होंगे एनिमल्स समुद्र के नीचे दबए होंगे तो उन से इनको प्राफ्ट किया देगा वें दे डाइड दियर बोड़ी सेंक टू दा सी बैड एन्ड वर कन्वर्टेट बाई सिल्ट ठीक है इनकी जो मिर्त आउसेस होंगे वो धीरे धीरे क्या होंगे बैक तो ओल एन्ड गैस अंडर या प्रेशर डे वर बिंग सब्जेक्टिट ठू टू ठीक है क्या होगा बैक्तिरिया और देमटियर निचे के बाद गैसे प्रोड़ड क्या गा है और योग क्या होगा बैस पर यह दो जया बदल जाएंगे जानगे और जो गैसे है उन ग्यह the silt was slowly compressed into rocks जो silt होते हैं वो silt के आँगे धीरे-धीरे चटान बन जाते हैं जो बीच में जो गाद होगा सिल्ट होगा धीरे-धीरे दब कर चटान बन गया तो चटान से इस दंग से उनकी नीचे उनकी नीचे वाई कोल एंड पेट्रोलूम आर कॉल्ड फोसिल्स फ्यूल क्या का हमने जो चटान के बीच में क्या होते हैं पोर होते हैं जिरे चिद्र होते हैं भागो में तेल या गैस का रिशाव हुआ और ये पानी में स्पंज की तरह फोस जाते हैं क्या आपने कभी अनुमान लगा सकते हैं कोविला और पेट्रोलूम कोई जिवासमी धन क्यों कहते हैं ये फोसिल्स फ्यूल है जो पेड़ पॉंधे या अन्य जो जीव जनते हैं उनको धीरे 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 उनका क्या होगा बैक्टिरिया के द्वारा यह अन्य किसी जो जम्स होंगे उनके द्वारे इनका डिकंपोज किया जाएगा और इनकी बॉड़ी में जो फ्यूल होगा ठीके उसको पानी के अंदर जैसे हमने बोला कि स्पंजी लाइक जो कॉंपोनेंट्स हैं अधिक उन में क्या होता है इस पंजी लाइक में ट्रेप डिके जाते हैं और उससे पेट्रोलियूम प्रोडक्ट को फॉर्म किया जाते हैं तैंक्यू वीडियो को लाइक किजिए शेयर किजिए और सब्सक्राइब किजिए